नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 9 जुलाई 2022 के daily the Hindu editorial discussion, उसके साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव News Analysis. न्यूज में अलग अलग सोर्सेज से उठाता हूं, The Hindu, Indian Express और जितने भी और जगहों से काम की न्यूज होती है वो सब आपके साथ डिस्कस करता हूं। चूंकि आज सैटरडे है तो The Hindu editorial में चार आर्टिकल्स हैं, चारों मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो डेली न्यूज में कौन कौन सी न्यूज है? तो जापानीज पीएम शिंजो अबे को गोली मार दी गई, इसके रिस्पेक्ट में मैंने कल भी एक वीडियो बनाई थी। ये गोली एक्चुअली में क्यों मारी गई इसके बारे में अभी जानकारी नहीं है, हालांकि इससे रिलेटेड बहुत सी न्यूज निकल के आ रही है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखो तो चाइना इस न्यूज से काफी खुश है, इंडिया के पीएम मोदी ने कंडोलेंसेस दी हैं, शिंजो अबे को अपना दोस्त बताया है। एवेनॉमिक्स के रिस्पेक्ट में यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा। और ओवरऑल अब शायद कुछ ऐसी न्यूज भी निकल के आ रही है कि जो यहाँ पे किलर था उसका ये बोलना है कि शायद वो किसी और को मारना चाह रहा था, इनको मार दिया। बहुत ही वेराइड न्यूज निकल के आ रही है, अभी क्लैरिटी है नहीं कि PM Shinzo Abe, ex PM Shinzo Abe को क्यों मारा गया। तो इस न्यूज को देखेंगे। फ्लैश फ्लड से तेरह लोगों की, और इनफैक्ट अब तो नंबर काफी बढ़ गया है, अमरनाथ की यात्रा जा रहे यात्रियों की यहाँ पे मृत्यु हुई है। अमरनाथ की यात्रा कौन-कौन से रास्तों से होती है, क्या-क्या खतरा है, इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे। उसके बाद एक इंडिविजुअल जो कि एक फॉरेन में यानी यूएस में एक सरोगेट मदर से अपना बच्चा पैदा करवा रहा है, उसको अपने एम्ब्रियो भेजना चाहता है, लेकिन उसके लिए हमारी कंसर्न अथॉरिटी से उसको एनओसी नहीं मिल रहा, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट नहीं मिल रहा, ये क्या है इसको देखेंगे। फिर भाई Meghalaya tribal council instrument of accession जो कि 1948 में साइन हुआ था, इसको रिविजिट करेगा, इसके बारे में फिर से बातचीत करेगा, इसको यहाँ पे देखेंगे। जी ट्वेंटी मीटिंग में रिसेंटली बहुत से डिफरेंसेस देखने को मिले, जब बाली में भी मीटिंग हो रही थी, रशिया हो गया, चाइना हो गया, इंडिया हो गया, जो टॉप ट्वेंटी कंट्रीज है उनके फॉरेन मिनिस्टर्स मीटिंग कर रहे हैं बाली में, तो क्या-क्या बातचीत हुई है, अच्छी है बुरी है, सबको देखेंगे। और एविएशन टर्बाइन फ्यूल के ऊपर एक्साइज ड्यूटी नहीं लगेगी। रिसेंटली आपने सुना होगा कि पेट्रोलियम एक्सपोर्ट्स के ऊपर आपकी स्पेशल एडिशनल ड्यूटी, कुछ एक्साइज ड्यूटी लगाने की बात की थी सरकार ने। तो ओवरऑल हमारे डोमेस्टिक जहाज जो कि फॉरेन फ्लाइट्स जाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इंडिगो का जहाज इस्तांबुल टर्की तक जाता है, तो इसमें जो तेल यूज हुआ उसके ऊपर भी यहाँ पे एक्साइज ड्यूटी लगाने लगी, इसको एक्सपोर्ट मानने लगे। तो सरकार ने क्लैरिफाई किया ऐसा नहीं है, इससे एसोसिएटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो मैं यहाँ पे आपको दूंगा। एडिटोरियल में इजराइल और ईरान की राइवलरी और इस रिस्पेक्ट में पूरी की पूरा जो मिडिल ईस्ट और गल्फ रीजन का इलाका है, यहाँ पे क्या पॉलिटिक्स चल रही है, कैसे इस्लामिक रेवोल्यूशन ईरान ने पूरे के पूरे गल्फ रीजन को बदल के रख दिया, इसके बारे में बात करेंगे। ट्री को प्लांट करने से कैसे फॉरेस्ट स्टेट का, फॉरेस्ट लैंडस्केप का रेस्टोरेशन होगा, एक आर्टिकल है इन्वायरमेंटल अवेयरनेस से रिलेटेड, इसको देखेंगे। फिर बीटिंग द हीट, यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन दी गई वो कल के करंट अफेयर्स, कल या परसों के करंट अफेयर्स में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, यहाँ पे थोड़ा बहुत आपका रिवीजन हो जाएगा। और फीमेल वुमेन प्लेयर्स को मेन वुमेन प्लेयर्स के बराबर तनख्वाह मिलना, जैसे न्यूजीलैंड के क्रिकेट बोर्ड ने डिसाइड किया कि जो न्यूजीलैंड की मेंस क्रिकेट टीम है उसको जितना पैसा मिलता है, मैच फीस मिलती है, उतनी ही वुमेन्स क्रिकेट टीम के प्लेयर को मिलेगी। तो एक प्रोग्रेसिव डिसीजन है और अलग-अलग स्पोर्ट्स में डिसीजन किस प्रकार से काम करता है इसके बारे में बात करेंगे। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, पोस्टुलेट।
पोस्टुलेट का मतलब क्या होता है? सजेस्ट और एज्यूम द एग्जिस्टेंस, फैक्ट और truth of something as a basis of reasoning, discussion और बिलीफ। जैसे for example his theory postulated a rotatory movement of hurricanes. तो हरिकेन्स के रिस्पेक्ट में शुरुआती जब थीसिस हो रही थी, साइंस हो रही थी, तो उस समय पे किसी एक इंडिविजुअल ने अपनी थ्योरी से इन्फर किया कि हरिकेन्स का रोटेटरी मूवमेंट होता है। मतलब कि एक पर्टिकुलर चीज इस प्रकार से होती है, इस बात को आपको एसर्ट करना through some facts, through some आप कह लो suggestions, through some assumptions, reasoning discussion के आधार पर। तो रीजनिंग डिस्कशन के आधार पर किसी चीज को इन्फर करना एक साइंटिफिक बेसिस पे, इसको आप बोलते हो पोस्टुलेट। वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें। नीचे लाइक बटन में आपको ये ऑप्शंस मिल जाएंगे। चूंकि सारी की सारी वीडियोस चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, कोई भी पेड कोर्स है नहीं, तो आप ये बटन दबा के मदद कर सकते हैं। हो सके तो इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, आपसे जुड़ने की कोशिश करता हूँ। Telegram Group पे आपको लेक्चर की पीडीएफ और नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएगी। तो पहली news GS paper two international news के पर्सपेक्टिव से। देखिए, बहुत सारे लोग बोलेंगे मैं जीएस पेपर टू बता रहा हूं तो इस कंटेक्स्ट में ये जो वीडियो है वो केवल यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। नहीं, मैं बहुत डाइवर्स पर्सपेक्टिव यहाँ पे डिस्कस करता हूँ। किसी भी एग्जाम के करंट अफेयर्स से इंपॉर्टेंट है। हाँ, बस मैं एक लाइन में क्वेश्चन बता दिया और उसका आंसर बता दिया, उस प्रकार की वीडियो नहीं बनाना चाहता था। वो भी इस समय पे विनी सर कवर करना है अपने डेली वन लाइन करंट में। तो आपकी कंसोलिडेटेड करंट अफेयर्स की तैयारी इस चैनल से हो रही है। थोड़ा एनालिटिकल और थोड़ा आपका फैक्चुअल, ये दोनों इन्फॉर्मेशन के एक जुडिशियल मिक्स को मैं आपके सामने लाने की कोशिश करता हूं। तो आप हर पर्टिकुलर स्टूडेंट को जो कि करंट अफेयर्स की तैयारी कर रहा है किसी एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, उसको वीडियो रिकमेंड कर सकते हैं। तो former Japanese prime minister Shinzo Abe, इनको नारा सिटी में इलेक्शन कैंपेनिंग के दौरान गोली मार दी गई। एक ऐसे देश जापान में जहां पे गन वायलेंस बहुत ज्यादा कम है, और जो इंडिविजुअल था जिसने गोली मारी उसको ऑन the spot यहाँ पे पकड़ लिया, दबोच लिया। इसने गोली मारने के बाद अपनी बंदूक जमीन पर रख दी, भागने की भी कोशिश नहीं की। हालांकि भागता तो भी पकड़ा जाता, क्योंकि सिक्योरिटी ऑफिशियल्स बहुत तेजी से इसके पास दौड़े थे। ओसाका के नारा में सुबह साढ़े ग्यारह बजे इंसिडेंट हुआ। इस समय पे लगभग इंडिया में साढ़े आठ बज रहे थे। इलेक्शन कैंपेनिंग हो रही थी, वहां पे एम्बुलेंस वगैरह थी, मेडिकल हेलीकॉप्टर के थ्रू उनको ले जाया गया। बट ऐसा बताया जा रहा है कि ले जाने में थोड़ी देरी हो गई, इसलिए यहाँ पे इसकी मृत्यु हो गई। नारा मेडिकल यूनिवर्सिटी के हेड ने बोला कि पांच बज के शाम लगभग इनकी मृत्यु हो यहाँ पे हो गई। कार्डियोपल्मोनरी अटैक इनको यहाँ पे आया था, ठीक है, एक्सेसिव ब्लीडिंग की वजह से इनकी मृत्यु हो गई। वो जो गोली थी वो इनके राइट साइड ऑफ नेक से चीरती हुई हार्ट तक पहुंच गई थी। तेत्सुया यामागामी इकतालीस साल के इंडिविजुअल हैं, इनको यहाँ पे अरेस्ट किया गया शूटिंग के लिए और इन्होंने अपने क्राइम को यहाँ पे एक्सेप्ट भी कर लिया है। ओवरऑल सबसे खास बात यह है कि एक होममेड गन को इन्होंने इस्तेमाल किया शूटिंग के लिए, चूंकि जापान में जो गन है वो उतनी आसानी से अवेलेबल है नहीं। ओसाका और क्योटो के बीच में नारा नाम का शहर है, यहाँ पे एक इंसिडेंट हुआ है। जापान के अंदर गन ओनरशिप लॉस बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट है, शूटिंग्स रेयर हैं। 2018 में जापान में, जहां पे साढ़े बारह करोड़ की आबादी है, केवल नौ मौतें फायर आर्म से हुई हैं, जबकि यूएस में लगभग चालीस हजार मौतें 2018 में फायर आर्म से हुई थी। बेसिकली जापान में आप केवल शॉटगन ले सकते हो, एयर राइफल ले सकते हो, उसमें भी बहुत एक्सेसिव चेक्स एंड बैलेंसेस हैं, बहुत ज्यादा बैकग्राउंड चेक, क्रिमिनल चेक किया जाता है आपको किसी भी प्रकार की गन देने से पहले।
अब थोड़ी बेसिक इन्फो लेते हैं former Japanese PM Shinzo Abe के बारे में। एक जबरदस्ती इलस्ट्रियस कैरियर रहा। इक्कीस सितंबर उन्नीस सौ चौवन में इनका जन्म हुआ टोक्यो में। इनके पिताजी थे शिंटारो एबे, जो कि जापान के फॉरेन मिनिस्टर रह चुके थे, और ये पोते थे नोबुसुके किशी के, जो कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं जापान के। तो एक पॉलिटिकल फैमिली से आते थे, इनका पॉलिटिक्स में जाना शुरुआत से एक इनकी एक कहते ना कि लेआउट बन गया था। 1977 में लगभग 23 साल की उम्र में सेके यूनिवर्सिटी टोक्यो से इन्होंने अपनी पॉलिटिकल साइंस की डिग्री ली। उसके बाद ये यूएस चले गए यूनिवर्सिटी ऑफ साउदर्न कैलिफोर्निया में पढ़ने के लिए। 1979 में कोबे स्टील नाम की कंपनी में इन्होंने काम करना शुरू किया। 1982 में कंपनी छोड़ के ये फॉरेन मिनिस्ट्री के साथ और रूल लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी जो कि उस समय पर पावर में थी उसके साथ लग गए। 1993 में एक एलडीपी लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के लेजिस्लेचर की तरह ये इलेक्ट हुए from the southern south western prefecture of Yamaguchi. Conservative politician थे ये। ओके, 2005 में चीफ कैबिनेट सेक्रेटरी अपॉइंट हुए थे प्राइम मिनिस्टर जुनिचिरो कोइजुमी के अंदर, ठीक है। उसके बाद देखो ये एलडीपी के हेड भी अपॉइंट हुए, एलडीपी के हेड का होने का मतलब है कि आप जापान के पीएम बनने के बहुत पास हो, क्योंकि अगर एलडीपी पार्टी आई तो उसका हेड ही प्राइम मिनिस्टर बनेगा। 2006 में एक साल के लिए जापान के प्रधानमंत्री बने शिंजो एबे और इन्होंने इकोनॉमिक रिफॉर्म शुरू किए। नॉर्थ कोरिया के अगेंस्ट एक हार्ड स्टांस लिया, साउथ कोरिया चाइना के साथ दोस्ती बनाने की कोशिश की। लेकिन उसके बाद 2007 में लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी इलेक्शन हार गई। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो बावन साल के बाद लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी पावर से बाहर गई और शिंजो एबे को गद्दी छोड़नी पड़ी। लेकिन शिंजो एबे 2012 में फिर से गद्दी पर वापस आएँगे as the prime minister of Japan. 2020 तक ये प्राइम मिनिस्टर रहेंगे। 2014 में लॉन्च करेंगे एबेनॉमिक्स। एबेनॉमिक्स एक ऐसा इकोनॉमिक सिनारियो था जापान के अंदर जहाँ पे लेंडिंग और स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स किए गए। जापान की इकोनॉमी को बहुत हद तक ओपन किया गया, बहुत तेजी से इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ी, ठीक है। 2020 में एक इंटेस्टिनल बीमारी के चलते, शायद अल्सरेटिव कोलाइटिस था, उसके चलते इनको जापान के पीएम की कुर्सी छोड़नी पड़ी और 8 जुलाई 2020 यानी कि कल इनकी गोली मार के हत्या कर दी गई। अगली न्यूज है, तेरह killed as flash floods hit yatra. GS paper three disaster में न्यूज काम होगी। तेरह लोगों की मृत्यु हो गई है, ज्यादातर अमरनाथ पिलग्रिम थे जब फ्लैश फ्लड्स आए बलतस बेस कैंप के पास। लगभग साढ़े पांच बजे ये फ्लैश फ्लड्स आए और तेरह लोग शुरुआत में बताया जा रहा था डेड थे, अब तो खैर काफी ज्यादा बताया जा रहे हैं डेड है। चालीस लोग मिसिंग हैं यहाँ पे, बहुत सारे लोगों को चोटें लगी हैं। काली माता वाई जंक्शन के पास ये ओवरऑल फ्लैश फ्लड्स आए हैं, क्लाउड बर्ड्स की वजह से आए हैं। क्लाउड बर्स्ट क्या होता है? क्लाउड बर्स्ट होता है कि बहुत कम समय के लिए एक बहुत छोटे से इलाके में खतरनाक बारिश का होना। जो बहुत कम समय बहुत छोटे से इलाके पे बारिश होगी और अगर वो इलाका पहाड़ी इलाका है तो उस केस में वहाँ पे फ्लड्स आने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि फ्लड प्लेन ज्यादा बड़ा होता नहीं है। अब ये पहाड़ खड़ा है यहाँ, ये पहाड़ खड़ा है यहाँ, इतनी छोटी सी वैली में अगर बहुत ज्यादा पानी बरस जाएगा तो फ्लड्स आ ही जाएँगे और यही यहाँ पे हुआ है, ठीक है ना।
तो 100 mm पर आवर से ज्यादा का प्रेसिपिटेशन बारिश होती है 20 से 30 स्क्वायर किलोमीटर के इलाके में, तो उसको आप बोलते हो आपका क्लाउड बर्स्ट। अब देखिए, अमरनाथ यात्रा तीन साल के बाद रिज्यूम की गई थी। अमरनाथ यात्रा के रिस्पेक्ट में विनीत सर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं। After a gap of three years Amarnath Yatra becomes what are the security concerns. इस पर्टिकुलर वीडियो को आप चाहें तो देख सकते हैं। आप अमरनाथ यात्रा, मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको वीडियो मिल जाएगी। नाम के साथ इसलिए दोस्तों अमरनाथ यात्रा पे बहुत सी वीडियोस अवेलेबल हैं यूट्यूब पे, तो मेरी वाली वीडियो को ढूँढने के लिए आपको नाम के साथ सर्च मारना पड़ेगा, ठीक है। अब अमरनाथ यात्रा जाने के लिए दो रास्ते हैं। ये जो श्राइन है, ये जो अमरनाथ की होली केव है, ये तीन हजार छह सौ सत्तावन मीटर की ऊंचाई पे। अब यहाँ पे जाने के लिए एक रास्ता पहलगांव श्रीनगर के पास से शुरू होता है और एक रास्ता नीलग्रत जो कि सोनमर्ग के पास है, यहाँ से शुरू होता है। अब ये जो नीलग्रत से अमरनाथ का यात्रा है ना, ये वाला रास्ता ऊपर वाला जो दिख रहा है आपको, ये लगभग चौदह किलोमीटर का है और जो नीचे वाला रास्ता है ये लगभग छत्तीस से अड़तालीस किलोमीटर का है। तो जो नीचे वाला रास्ता है वो बहुत लंबा है और जो ऊपर वाला रास्ता है चौदह किलोमीटर वाला थोड़ा छोटा है। पर प्रॉब्लम ये कि जो चौदह किलोमीटर वाला रास्ता है, यहाँ पे जो चढ़ाई है वो बहुत ज्यादा स्टीप है। यहाँ पे पोनीस, घोड़े खच्चर ले जाना अलाउड नहीं है। सिर्फ मेल कैरियर्स, मतलब एक इंडिविजुअल आपको अपनी पीठी पे उठा के ले जा रहा है, वो वाला सिस्टम अलाउड है, खच्चर वगैरह अलाउड नहीं है। और जो फिजिकली फिट लोग होते हैं, जो यंग लोग होते हैं, वही ये पर्टिकुलर नीलग्रत से चौदह किलोमीटर वाला रास्ता जो सोनमर्ग से शुरू हो सकता है वो पकड़ सकते हैं। जो थोड़े से बूढ़े होते हैं, जिनको कुछ मेडिकल इश्यूज हैं, वो पहलगांव से ही अपना रास्ता लेते हैं, लंबी जर्नी पूरी करते हैं। तो इसीलिए ऊपर वाला जो रास्ता है ना, नीलग्रत से लेके आपका अमरनाथ केव तक का, ये थोड़ा डेंजरस हो जाता है। डेंजरस क्यों हो जाता है? क्योंकि एक तो स्टीप चढ़ाई है, ऊपर से जो यहाँ पे स्लोप्स है ना पहाड़ की, वो बहुत ज्यादा स्टीप है। नीचे छत्तीस से अड़तालीस किलोमीटर श्रीनगर वाला जो रास्ता है ना, पहलगाम वाला, इसमें स्लोप्स इतने स्टीप नहीं है। लैंडस्लाइड के चांसेस तो इस रास्ते पे भी हैं, बट थोड़े कम है। सोनमर्ग नीलग्रत से जो अमरनाथ केव वाला रास्ता है, यहाँ पे ओवरऑल डेंजर थोड़ा ज्यादा होता है, यहाँ पे फिजिकल फिटनेस ज्यादा की जरूरत होती है। और यहीं पे इस बल्टल बेस कैंप के पास ओवरऑल फ्लश फ्लड्स आए थे, जो टेंट वगैरह यहाँ पे लगा रखे थे उड़ गए, लोगों को बहाते हुए लेके चले गए फ्लैश फ्लड्स, काफी जान माल का यहाँ पे नुकसान हुआ। एग्जैक्टली कितना नुकसान हुआ है ये आगे आने वाले समय में कुछ क्लियर होगा, अभी इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है। फिर अगली न्यूज जीएस पेपर थ्री डिफेंस के रिस्पेक्ट से, भाई डिफेंस एक्सपोर्ट्स तेरह हजार करोड़ बढ़ गए हैं। दो हजार इक्कीस बाईस फाइनेंशियल ईयर के लिए इंडिया ने तेरह हजार करोड़ के डिफेंस एक्सपोर्ट किए हैं, ऐसा बताया संजय जाजू जी ने, जो कि डिफेंस प्रोडक्शन में एडिशनल सेक्रेटरी हैं डिफेंस मिनिस्टर में। और एक मेजर बायर था यूएस, ठीक है ना, South East Asia, West Asia, Africa ने भी इंडिया से डिफेंस वेपन्स ऑर्डर किए हैं, यूएस ने भी बाई किया। अब आप सोचोगे यार यूएस से तो हम वेपन्स बाई करते हैं, यूएस हमसे क्या बाई कर रहा है? तो समझिए, हम यूएस से रेडीमेड वेपन्स बाई करते हैं, लेकिन जो यूएस है ना, वो हमसे बहुत की इनपुट्स बाई करता है। यूएस की जो बड़ी बड़ी प्राइवेट कंपनीज़ है, वो बड़ी तादाद में वेपन्स बनाती है और उन वेपन्स को बनाने वाले जो इनपुट्स होते हैं ना, जो छोटे छोटे इक्विपमेंट्स होते हैं ना, जो सप्लाई चेन है, वो यूएस की बहुत सारी डिफेंस कंपनी ने इंडिया में स्टैब्लिश कर रखी है। तो जो भी हमारे एक्सपोर्ट हुए तेरह हज़ार करोड़ के, इसमें से सत्तर परसेंट एक्सपोर्ट प्राइवेट सेक्टर ने किए, लगभग तीस परसेंट एक्सपोर्ट पब्लिक सेक्टर मतलब सरकारी कंपनियों ने किए। पहले ये नंबर नब्बे परसेंट हुआ करता था प्राइवेट के लिए दस परसेंट सरकारी कंपनियों के लिए हुआ करता था, लेकिन रिसेंटली सरकार के एफर्ट्स के चलते सरकारी कंपनियाँ भी डिफेंस एक्सपोर्ट के फ़ील्ड में आगे बढ़ने की कोशिश कर रही हैं। एक और बात बता दूँ, केवल स्कोमेट सिक्स कैटेगरी के एक्सपोर्ट को ही यहाँ पे तेरह हज़ार करोड़ में काउंट किया गया। मतलब special chemicals, organisms, material, equipment और टेक्नोलॉजी। ये पर्टिकुलर ग्रुप में जहाँ पे डिफेंस ऑथराइजेशन की मदद होती है, मतलब ज़रूरत होती है एक्सपोर्ट्स के लिए, केवल इसके अंदर आने वाले एक्सपोर्ट्स को इन तेरह हज़ार करोड़ में गिना गया। इसका मतलब यह है कि डिफेंस एक्सपोर्ट्स और भी ज़्यादा हो सकते हैं। ऐसे भी बहुत से एविएशन कंपोनेंट्स हैं, डुअल यूज आइटम्स हैं जो कि डिफेंस इंडस्ट्री में भी यूज हो सकते हैं, किसी और इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री में भी यूज हो सकते हैं, उनको यहाँ पे तेरह हज़ार करोड़ में नहीं गिना गया। अगर उनको भी गिन लिया जाए तो हमारा जो डिफेंस एक्सपोर्ट है वो बहुत ज्यादा नजर आएगा। क्योंकि ऐसी बहुत से रिंग्स, बॉल बेरिंग्स, खांचे होते हैं जो कि इंडस्ट्रीज में भी यूज हो सकते हैं, डिफेंस इंडस्ट्रीज में भी यूज हो सकते हैं। तो ऐसे डुअल यूज आइटम्स को, एविएशन कंपोनेंट्स को यहाँ पे डिफेंस एक्सपोर्ट्स में काउंट नहीं किया गया। ठीक है, तो इस कंटेक्स्ट में देखा जाए तो हम लोग डिफेंस एक्सपोर्ट्स में आगे आ रहे हैं, धीरे धीरे करके हमारी जो इकोनॉमी है वो पुल अप हो रही है। फिलीपींस के साथ इंडिया ने 374.96 मिलियन डॉलर की डील साइन की है, सिंगल बिगेस्ट डिफेंस डील है इंडिया की, जिसके चलते ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स की हम तीन batteries shore based antiship variants, मतलब फिलीपींस के शोर पे ये एंटी ब्रह्म, ये ब्रह्मोस मिसाइल डिप्लॉय कर दी जाएँगी, और अगर कोई शिप है जो कि फिलीपींस के मैरीटाइम इंटरेस्ट को खतरे में डालता है तो ये ब्रह्मोस से उनके ऊपर फायर किया जाएगा। समझ गए? तो भाई defence secretary doctor Ajay Kumar साहब ने बोला है कि 75 न्यूली डेवलप्ड एआई प्रोडक्ट्स और टेक्नोलॉजीज को धीरे धीरे करके डिफेंस में लाया जाएगा। डिफेंस मिनिस्ट्री एक ऑर्गेनाइज्ड और इंस्टीट्यूशनल तरीके से डिफेंस एक्सपोर्ट को बढ़ाने की कोशिश कर रही है। इसके लिए टास्क फोर्स भी बनाई गई है। बहुत तेजी से हम अपने डिफेंस एक्सपोर्ट को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। अब कितना बढ़ा पाते हैं वो आगे आने वाले समय में पता चलेगा। दुनिया के सबसे बड़े बड़े आर्म्स एक्सपोर्टर कौन है? तो सबसे ज्यादा बड़ा आर्म्स एक्सपोर्टर है यूनाइटेड स्टेट्स। 2017 से लेकर 2021 के हथियारों में जो भी एक्सपोर्ट हुए हैं 38.6 परसेंट यूएस ने किया है, 18.6 परसेंट रशिया ने किया है, 10.7 परसेंट फ्रांस ने किया है। फिर आता है चाइना का नंबर 4.6, जर्मनी 4.5, इटली 3.1, यूनाइटेड किंगडम 2.9, साउथ कोरिया 2.8। ठीक है भाई, तो आप देख सकते हो कि ये जो हाई पावर्ड काउंसिल है चेयर्ड बाय डिफेंस मिनिस्टर और डिफेंस की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काउंसिल, ये एक पर्टिकुलर इनिशिएटिव को लीड कर रही। इनिशिएटिव क्या है कि 75 नए प्रोजेक्ट्स, नई टेक्नोलॉजीज लॉन्च की जाएँगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर, और उसके साथ साथ इसके बाद 100 और प्रोडक्ट्स डेवलप किए जाएँगे। तो इससे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डिफेंस प्रोडक्शन में जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो स्ट्रांग होगा और ओवरऑल हमारी डिफेंस का जो इकोसिस्टम है वो स्ट्रांग होगा।
तो automation, unmanned robotic system, cyber security, human behaviour analysis, intelligent monitoring system, logistics and supply chain management, speech voice analysis, command control communication, computer intelligence, surveillance, reconnaissance, इन सब में कहीं ना कहीं हमें अपने डिफेंस एक्सपोर्ट को बढ़ाना है। इन सारे एरियाज को इंडिया टारगेट कर रहा है और ये हाई वैल्यू एरियाज हैं, ये हाईली टेक्नोलॉजिकल इंटेंसिव एरियाज। अगर हम इसमें आगे बढ़ते हैं, no doubt will be in the right track. फिर भाई Delhi high court moved over delay in nod to export embryo to surrogate in USA. देखिए इंडिया के अंदर एक इंडिविजुअल है, वो अपनी ओवरऑल आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करना चाहता, लेकिन ये मैन अपना बच्चा पैदा करना चाहता है सरोगेट मर्डर के थ्रू, मदर के थ्रू, और सरोगेट जो मदर है वो यूनाइटेड स्टेट्स में। अब यूएस में जो सरोगेसी लॉज है बहुत स्ट्रांग है, जिस मदर के साथ भी आप ओवरऑल अपना बच्चा पैदा कर रहे हो सरोगेट, उसके साथ आपको एक प्रॉपर एग्रीमेंट साइन करना पड़ेगा। तो एग्रीमेंट इस पर्टिकुलर मैन ने यहाँ पे साइन किया होगा। अब इस कंटेक्स्ट में इंडिया के अंदर एक बॉडी है national assisted reproductive technology and surrogacy board, NARTSB, और Indian council of medical research के बारे में तो आपने सुना ही होगा। अब पूरा केस आपको मैं यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए हुआ यह है कि ये जो N A R T B S B है, national assisted reproductive technology and surrogacy board, ये किसके थ्रू बना है? तो जब assisted reproductive technology regulation act 2021 बनाया गया, तब इसके थ्रू बनाया गया कौन सा, ये N A R T S B board. तो नियम कानून में एक तो assisted reproductive technology regulation act 2021 और एक सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट 2021। अब ये सब रेगुलेट करते हैं असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी को। सरोगेसी एक प्रकार की असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, ये जो इन विट्रो फर्टिलिटी क्लिनिक्स होते हैं ये भी उसी कैटेगरी में आते हैं। तो अब इस कंटेक्स्ट में हमारे देश में बहुत सारे एआरटी क्लिनिक्स हैं, बैंक्स हैं, सरोगेसी हैं, इनको रेगुलेट करने के लिए एआरटी रेगुलेशन एक्ट नोटिफाई किया था केंद्र सरकार ने 21 दिसंबर 2021 को, और सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट नोटिफाई हुआ था 25 दिसंबर 2021 को, और इनके अंदर ही बना है कौन सा, ये NARTSB। अब क्या है, अब नियम कानून यहाँ पे क्या बोलते हैं, नियम कानून यहाँ पे ये बोलते हैं, देखिए NARTSB has powers to advise the central government on policy matters relating to the ART. Assisted reproductive technology से रिलेटेड जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट को पॉलिसी एडवाइस जाएगा वो NARTSB की तरफ से जाएगा। कैसे एक्ट, रूल्स और रेगुलेशंस को इंप्लीमेंट करना, कौन से एक्ट को, तो एआरटी रेगुलेशन एक्ट और सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट को। तो किस प्रकार से जो लोग हैं जो कि फर्टिलिटी क्लिनिक्स, सरोगेसी बैंक्स में काम करते हैं, क्या यहाँ पे फिजिकल लेबोरेटरी होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट हो गए, ये सब आपको पता करना है। ओके, प्लस इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर एआरटी रेगुलेशन एक्ट और सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट, इसके अंदर जितनी भी बॉडी है उनकी फंक्शनिंग को ओवरसी करना, ठीक है ना, स्पेसिफिक ऑर्डर्स जो पास आउट हो रहे हैं उसको देखना वगैरह वगैरह, ये सब चीजें इनका काम है।
अब इस पर्टिकुलर नियम कानून में N A R T S A B का एक और काम है। यहाँ पे काम क्या है कि भाई अगर किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल को अपने गैमेट्स, अपनी किसी कह लो you know surrogacy से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, अपने सीमेन सैंपल को बाहर भेजना है, देश से बाहर भेजना है, तो एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। किससे लेना पड़ेगा no objection certificate? N A R T S B और आईसीएमआर से। अब समझिए यहाँ पे 25 जनवरी 2022 को assisted reproductive technology act 2021 ground level पे इन्फोर्स हो गया। इन्फोर्स होने के बाद section 229 of the assisted reproductive technology regulation act क्या बोलता है कि अगर कोई इंडिविजुअल अपने गैमीट्स, जाइगोट्स और एम्ब्रियोस को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली देश के अंदर या देश के बाहर ट्रांसफर कर रहा है तो वो नहीं कर सकता एनएआरटीएसबी की परमिशन के बिना। पहली बात तो वो कर ही नहीं सकता देश के बाहर या देश के अंदर ट्रांसफर, और अगर वो अपने पर्सनल यूज के लिए कर रहा है तो उस पर्सनल यूज को करने से पहले उसे एनएआरटीएसबी से परमिशन लेनी। तो basically technically ICMR, Indian Council of Medical Research और एनएआरटीएसबी, इन दोनों से ही इस इंडिविजुअल को जिसको यूएस में सरोगेट मदर के थ्रू बच्चा करना है, परमिशन लेनी थी एनएआरटीएसबी और आईसीएमआर से एनओसी लेना था अपने सैंपल को बाहर भेजने के लिए यूएस के अंदर, ताकि इसका वहां पे सरोगेट मदर से बच्चा हो सके। लेकिन डेढ़ साल बीत चुके हैं यहाँ पे, इसको कोई भी एनओसी नहीं मिली है। तो मजबूर होके ये इंडिविजुअल चला गया दिल्ली हाईकोर्ट में, और दिल्ली हाईकोर्ट में इस इंडिविजुअल के बिहाफ पे इसका जो एडवोकेट सिंह है वो क्या कह रहे हैं कि मेरा जो क्लाइंट है एनोनिमस रहना चाहता है, मेरा क्लाइंट लीगली बाउंडेड डेफिनेशंस के अंदर एक सरोगेट मदर के थ्रू बच्चा पैदा करना चाहता है, ये यूएस लॉ के हिसाब से, ये इंडिया लॉ के हिसाब से भी है। रही बात एआरटी एक्ट की, तो एआरटी एक्ट के सेक्शन 229 के हिसाब से पर्सनल यूज के लिए मेरा जो क्लाइंट है वो गैमेट, एम्ब्रियो वगैरह ट्रांसफर कर सकता है इंडिया के बाहर, लेकिन उसको लो एनओसी चाहिए एनएआरटीएसबी से और आईसीएमआर से। वो एनओसी का इंतजार डेढ़ साल से कर रहा है, एनओसी उसको मिल नहीं रही। इनफैक्ट ये प्रोसीजर वो डेढ़ साल से कर चुका है और 25 जनवरी 2022 के बाद भी ठीक ठाक पांच छह महीने बीत चुके हैं, बट किसी भी प्रकार की एनओसी मिल नहीं रही है। तो इस कंटेक्स्ट में दिल्ली हाई कोर्ट में पहुंच गया ये इंडिविजुअल, और दिल्ली हाई कोर्ट ने यहाँ पे झाड़ लगाई है किसको, आईसीएमआर को और ओवरऑल एनएआरटीएसबी को कि भाई आप इसके ऊपर कोई डिसीजन क्यों नहीं ले रहे हैं, आपको हाँ कहना हो हाँ करिए, नहीं करना है तो नियम कानून के हिसाब से नहीं करिए। इस कंटेक्स्ट में हो क्या रहा है कि जो इंडियन मैन था जो कि यूएस में अपना सरोगेट बच्चा करना चाहता है, इसने पहले जो वुमेन के साथ एग्रीमेंट किया था वो एग्रीमेंट लैप्स हो गया, क्योंकि इंडिया की अथॉरिटी सही समय पे काम नहीं कर रही है। किसी तरीके से इस एग्रीमेंट को उसने रीनिगोशिएट किया है और अब फिर से यहाँ पे इंडिया की अथॉरिटीज की तरफ से एनओसी नहीं आ रहा, तो इस कंटेक्स्ट में जो पिटिशनर है उसको प्रॉब्लम हो रही है। इस एआरटी रेगुलेशन एक्ट के 25 जनवरी 2022 में इंप्लीमेंट होने से पहले नियम कानून क्या कहते थे, तो DGFT ministry of commerce and industry का जो 12 जून 2020 का सर्कुलर था वो ये कहता था कि इंडिया से एम्ब्रियो एक्सपोर्ट किए जा सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल एक्सपोर्ट किए जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए Indian Council of Medical Research से एक एनओसी की जरूरत है।
तो पहले सिर्फ़ आईसीएमआर से एनओसी की ज़रूरत थी। अब एआरटी रेगुलेशन एक्ट 2021 के बाद एनएआरटीएसबी से भी एनओसी की ज़रूरत है। तो दोनों से एनओसी मांगी है, आईसीएमआर से डेढ़ साल से एनओसी नहीं आ रही और एनएआरटीएसबी से पिछले छह महीने से एनओसी नहीं आ रही। तो दिल्ली हाईकोर्ट ने अथॉरिटीज को बोला है कि भैया जो भी एनओसी देना है, नहीं देना है, जल्दी करो डिसीज़न। अब देखिए कब तक डिसीज़न निकल के आता। फिर वही मेघालय की ट्राइबल काउंसिल ने बोला है कि हम इंस्ट्रूमेंट ऑफ़ एक्सेशन को रिविजिट करेंगे। अभी कौन से इंस्ट्रूमेंट ऑफ़ एक्सेशन की बात कर रहे हैं? तो देखिए क्या हुआ था कि खासी जो डोमेन था मेघालय का, वो इंडियन यूनियन का हिस्सा बना। लगभग इस बात को साठ डेकेड्स हो चुके हैं, सत्तर साल हो चुके हैं। खासी डोमेन कौन सा? कि जो मेघालय का रीजन दिख रहा है, इसमें जो खासी हिल वाला इलाका है ना, ये वाला इलाका, ये खासी डोमेन था। इधर आपका जयंतिया दिख रहा है, इधर आपका गारो दिख रहा है। ओके, नॉर्थ ईस्ट का इलाका एक यूनिफॉर्म इलाका नहीं है, यहाँ पे बहुत सारी ट्राइब्स और ये ट्राइब्स के आपस में बहुत से मतभेद हैं। तो खासी डोमिनियन इंडिया का हिस्सा बन गया था। अब इस कंटेक्स्ट में जिस इंस्ट्रूमेंट ऑफ़ एक्सेशन के थ्रू ये जो खासी डोमेन इंडिया का हिस्सा बना था, इस इंस्ट्रूमेंट ऑफ़ एक्सेशन को रिविजिट करने की बात कर रहे हैं। कौन ये बात कर रहे हैं? तो Khasi autonomous district council, Khasi hills autonomous district council के चीफ एग्जीक्यूटिव मेंबर तितोस तरवाल चाइने, इन्होंने बोला है कि भैया 15 दिसंबर उन्नीस से 19 मार्च 1948 के बीच में जो भी डिस्कशन हुए, इस बेसिस पे जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ़ एक्सेशन हमने साइन किया भारत सरकार के साथ, इस पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट ऑफ़ एक्सेशन पे हम लोग को फिर से बातचीत करने की ज़रूरत है। अब ये बातचीत यहाँ पे क्यों है? क्या ये कोई सेक्शनिस्ट टेंडेंसी है? क्या देश से अलग होने की बात है? नहीं, ऐसा नहीं है। 17 अगस्त 1948 को एक कंडीशनल ट्रीटी साइन की थी उस समय के governor of general of India Chakravarti Rajagopalachari ji ने, और खासी हिल्स का जो इलाका है वो इंडिया के हिस्से में आ गया था। अब ये खासी हिल ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल वाले बातचीत कर क्यों रहे हैं? इनका बेसिकली ये बोलना है कि six schedule of the Indian constitution के अंदर इनको इनफ अमाउंट ऑफ़ ऑटोनॉमी नहीं मिली, ये थोड़ी और ऑटोनॉमी चाहते हैं। इनफैक्ट ये अपने इलाके के लिए स्पेशल स्टेटस चाहते हैं under the constitution of India. Special status का क्या सीन है? तो 370 जम्मू एंड कश्मीर को स्पेशल स्टेटस था, आर्टिकल 371 ए नागालैंड को स्पेशल स्टेटस है। स्पेशल स्टेटस के बारे में मैंने आपको लक्ष्मीकांत की सीरीज़ में इनफ बताया। हमारे देश में बहुत से स्टेट्स हैं जिनको अलग अलग तरीके से स्पेशल स्टेटस मिला है। तो खासी के इलाके वाले लोग बोल रहे हैं कि भाई हमने खासी स्टेट्स ने ओवरऑल फेडरेशन की बात की थी, नागालैंड को यहाँ पे स्पेशल स्टेटस दिया गया बट हमें स्पेशल स्टेटस नहीं दिया गया। नो डाउट सिक्स शेड्यूल में खासी हिल्स ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल को जगह मिली है। अगर आप छठे शेड्यूल की बात करो तो छठे शेड्यूल में आर्टिकल 244 के हिसाब से चार north eastern state AMTM Assam, Meghalaya, Tripura और मिजोरम के राज्य के ट्राइबल इलाकों को ऑटोनॉमी दी जाती है। इन पर्टिकुलर इलाके में गवर्नर थोड़ा बहुत इलाका बढ़ा सकता है, कम कर सकता है। यूनियन की एग्जीक्यूटिव पावर फिफ्थ शेड्यूल वाले इलाकों में ज़्यादा है, सिक्स शेड्यूल वाले इलाकों में थोड़ी कम है। कुल मिला के आप ये कह लीजिए कि सिक्स शेड्यूल के अंदर जो भी ट्राइबल इलाके आइडेंटिफाई किए गए हैं, वहाँ पे केंद्र की सरकार, राज्य की सरकारों की उतनी नहीं चलती है। ओवरऑल उन इलाकों में लोकल लोग जो है, वो अपनी रिप्रेजेंटेटिव बॉडी से एडमिनिस्ट्रेशन चलाते हैं। लेकिन अब इन काउंसिल्स का बोलना है कि इनको इनफ अमाउंट ऑफ़ सिविल और क्रिमिनल जुडिशियल पावर्स नहीं मिली है। इनको और पावर्स की ज़रूरत है और यही ज़्यादा पावर पाने के लिए ये जो खासी हिल्स ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, वो कह रहा है कि हम अपने इंस्ट्रूमेंट ऑफ़ एक्सेशन को रीनिगोशिएट करेंगे, रीसी करेंगे और फिर से भारत सरकार के साथ बातचीत करके अपने पास ज़्यादा ताकत लेने की कोशिश करेंगे। छठे शेड्यूल की बात की जाए तो भैया दस ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है चार स्टेट्स में। आसाम में कौन कौन सी? Bodoland territorial council, Karbi Anglong autonomous council और दीमा हसाओ ऑटोनॉमस काउंसिल। मेघालय में Garo hills autonomous council, Jaintia hills autonomous council, Khasi hills autonomous council. ये खासी हिल्स ऑटोनॉमस काउंसिल इसीलिए न्यूज़ में त्रिपुरा में Tripura tribal areas autonomous district council, Mizoram में Chakma autonomous district council, Lai autonomous district council, Mara autonomous district council. तो आई होप आपको न्यूज़ यहाँ पे समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं। गवर्नमेंट ने एविएशन टर्बाइन फ्यूल के ऊपर जो एक्साइज ड्यूटी है इसको एग्जेम्प्ट कर दिया। कुछ दिन पहले ही आपको न्यूज़ मिली होगी कि भारत सरकार ने जो भी पेट्रोलियम एक्सपोर्ट्स हो रहे हैं देश के बाहर, इसके ऊपर एक टैक्स लगा दिया है, एक प्रकार की एक्साइज ड्यूटी लगा दी है। ये जो स्पेशल एडिशनल ड्यूटी लगाई गई भारत सरकार के द्वारा on the export of petroleum products, ये एटीएफ के ऊपर भी लगा दी गई। अब इसमें एक प्रॉब्लम हो गई। हमारे इंडिया के प्लेन जो फॉरेन जर्नी करते हैं, देखिए हमारी देखिए ओवरऑल इंटरनेशनल फ्लाइट्स में भारतीय एयरलाइंस का पेनिट्रेशन कम है। इंडिगो हो गई, स्पाइस जेट हो गई, जो कि इंडिया की एयरलाइंस है, गो एयर हो गई, वो इंटरनेशनल उड़ानें कम भरती है। तो हम चाहते हैं कि इंटरनेशनल फ़्लाइट में हमारा जो ओवरऑल फुटप्रिंट हो वो ज़्यादा हो, इंडिया से और देशों में ज़्यादा फ्लाइटें हुए। तो अगर इंडिगो यहाँ से ओमान में, गल्फ में, इराक में, कह लीजिए ऑस्ट्रेलिया में, अलग अलग जगहों पर फ़्लाइट लेके जा रही है, तो इससे हमारे देश की एयरलाइंस का जो फुटप्रिंट है इंटरनेशनल मार्केट में वो बढ़ता है और भारत सरकार इस चीज की कोशिश भी कर रही है। लेकिन अब प्रॉब्लम ये हो गई कि नई स्पेशल एडिशनल ड्यूटी के चलते ये जो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन नाम की कंपनी है, जो कि एविएशन टर्बाइन फ्यूल बनाती है, जी हाँ, हम लोग बना बनाए एविएशन टर्बाइन फ्यूल इंपोर्ट नहीं करते, हम बाहर से क्रूड ऑयल इंपोर्ट करते हैं और उसमें केरोसिन वगैरह मिला के एविएशन टर्बाइन फ्यूल बनाते हैं। इस एविएशन टर्बाइन फ्यूल की खास बात क्या होती है कि भाई ये हाई एल्टीट्यूड्स पे जमता नहीं है, ठीक है ना, इसके अंदर fluidity, viscosity, non corrosiveness, stability, cleanliness ज़्यादा होती है। तो इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखो तो एविएशन टर्बाइन फ्यूल बहुत ज़रूरी होता है एयरक्राफ्ट के लिए। इंडिया का जो केरोसिन मार्केट है ना, वो तीन भागों में बटा हुआ है। एक है इंडस्ट्रियल केरोसिन, एक है डोमेस्टिक केरोसिन जो कि पीडीएस के थ्रू बांटा जाता है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, और एक है एविएशन टर्बाइन फ्यूल। तो हम जो ओवरऑल बाहर से क्रूड ऑयल इंपोर्ट कर रहे हैं उसमें केरोसिन वगैरह मिला के एविएशन टर्बाइन फ्यूल बनाते हैं। ये हमारी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ करती हैं, जैसे आईओएल हो गया, ओएनजीसी हो गया, ये सब कंपनीज़।
अब यही कंपनी ओवरऑल अलग अलग कंपनियों को एविएशन टरबाइन फ्यूल बेचती है। अब मान लो इंडिगो को इन्होंने एविएशन टरबाइन फ्यूल बेचा और इंडिगो इंडिया से एक उड़ान बढ़ रही है टू ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के शहर कैनबरा में। तो अब इंडिगो जब ओवरऑल फ़्लाइट लेके जा रही है तो एविएशन टरबाइन फ्यूल उसमें इस्तेमाल हो रहा है, ऑस्ट्रेलिया जा रही फ़्लाइट। इसको यहाँ पे पेट्रोलियम प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट मान लिया इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने और बोला इसके ऊपर ग्यारह प्रतिशत टैक्स दो एविएशन टरबाइन फ्यूल के ऊपर, तो कि तुम एक्सपोर्ट कर रहे हो। तो भैया ये जो बड़ी बड़ी एयरलाइंस हैं ये पहुँच गई किसके पास? सरकार के पास कि माई बाप ये क्या हो रहा है, हम तो अपनी डोमेस्टिक जो एयरलाइन इंडस्ट्रीज़ को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और हम जो पैसेंजर्स बाहर लेके जा रहे हैं उसको आप एक्सपोर्ट मान के हमसे ही पैसे ले रहे हो। तो सरकार ने यहाँ पे क्लैरिफाई किया कि देखिए फाइनेंस मिनिस्ट्री ने साफ़ साफ़ बोला है कि भाई जो डोमेस्टिक कैरियर्स है, जो इंडिया के मार्केट की एयरलाइंस है, अगर वो फॉरेन इंटरनेशनल फ्लाइट्स करती हैं तो उनके ऊपर 11 परसेंट बेसिक एक्साइज ड्यूटी जिसको सैड कहा जा रहा है एप्लीकेबल नहीं होगी। मतलब एविएशन टरबाइन फ्यूल के ऊपर 11 परसेंट का एक्सपोर्ट ड्यूटी उन पर्टिकुलर एयरलाइन से नहीं लिया जाएगा जो कि इंडिया की हैं और फॉरेन जर्नी कर रही हैं, फॉरेन एयर कार्गो को या पैसेंजर्स को लेके जा रही है। तो ये यहाँ पे न्यूज है, इसको याद रखिएगा, ठीक है ना। वैसे तो देखा जाए तो एविएशन टरबाइन फ्यूल की जो प्राइसिंग है वो हमेशा से ही आप कह सकते हो थोड़ा प्रॉब्लम में रही है। अप्रैल 2001 तक एडमिनिस्टर्ड प्राइस मैकेनिज्म चलता था, मतलब कि एविएशन टरबाइन फ्यूल कितने रुपए पे मार्केट में बिकेगा ये भारत सरकार डिसाइड करेगी। भारत सरकार डिसाइड करेगी कि एविएशन मार्केट टरबाइन फ्यूल की क्या वैल्यू होगी, कितना प्रॉफिट यहाँ पे हमारी जो डोमेस्टिक ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ है इनको मिलेगा, कितने रुपए में फ्यूल एयरलाइंस को मिलेगा, ये सब सरकार डिसाइड करती थी। लेकिन बाद में पता चला कि भाई सरकार को काफी नुकसान हो रहा है, तो उसके बाद 2001 के बाद अगर आप देखो तो एविएशन टरबाइन फ्यूल के दामों को मार्केट से लिंक कर दिया गया। आज की डेट में aviation turbine fuel market system के ऊपर डिपेंडेंट है। तो कितने रुपए पे क्रूड ऑयल भारत सरकार ने खरीदा, कितने रुपए पे हमारे डोमेस्टिक मार्केट में केरोसिन अवेलेबल है, इनकी मिक्सिंग से एविएशन टरबाइन फ्यूल बनाया गया, उसके ऊपर जो भी डोमेस्टिक टैक्सेस वगैरह लगे और फिर वो हमारी एयरलाइंस को मिला। तो ये जो ओवरऑल प्रोसीजर है इससे एविएशन टरबाइन फ्यूल का जो दाम है वो इंडिया के अंदर डिपेंड करता है। अब इंडिया के अंदर एक प्रॉब्लम है, इंटरनेशनल एयरलाइंस मान लीजिए दुबई की एमिरेट्स है, एमिरेट्स को जिस दाम पे एविएशन टरबाइन फ्यूल मिल रहा है दुबई में, उससे पैंसठ परसेंट ज्यादा दाम पे इंडिगो और स्पाइस जेट जैसी इंडियन एयरलाइंस को इंडिया के अंदर एविएशन टरबाइन फ्यूल मिल रहा है। मतलब इंडिया के अंदर aviation turbine fuel foreign markets के एविएशन टरबाइन फ्यूल के दाम से ज्यादा है, पैंसठ परसेंट ज्यादा है। तो ये मैं रीजन आपको नहीं बता रहा हूं, ये आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्यों इंडिया को एविएशन टरबाइन फ्यूल महँगा मिल रहा है बाहर के कंट्रीज के कंपैरिजन में। इनफैक्ट चलिए यूएई में तो तेल पैदा होता है, मान लीजिए कोई एक ऐसी कंट्री अफ्रीका की जहाँ पे तेल ज्यादा पैदा नहीं होता, मान लो साउथ अफ्रीका हो गई, तो साउथ अफ्रीका के अंदर एविएशन टरबाइन फ्यूल के दाम कम है, इंडिया के अंदर ज्यादा है। तो ऐसा क्यों है? इंडिया के अंदर एविएशन टरबाइन फ्यूल इतना ज्यादा महँगा क्यों हो रहा है? इसके बारे में थोड़ा दिमाग लगाइए और नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए।
फिर भाई अगली न्यूज़ पे चलते हैं, जिस paper two three international relations में difference over Russia dominate G twenty meeting. भैया बाली के रिजॉर्ट टाइम में मीटिंग हो रही है जी ट्वेंटी फॉरेन मिनिस्टर्स की। हमारे जयशंकर साहब US secretary of state Antony Blinken से मिले, रशिया के फॉरेन मिनिस्टर सर्जेई लेवरोव से मिले, और यहाँ पे फिर से ब्लेम गेमिंग शुरू हो गई। जो वेस्टर्न लॉट है वो रशिया के ऊपर इल्जाम लगाने लगा कि ओवरऑल रशिया इंस्टेबिलिटी करता है, यूक्रेन में तबाही मचा रहा है, रशिया उल्टा वेस्ट के ऊपर इल्जाम लगा रहा है कि तुम क्लीन एनर्जी और चीप एनर्जी सोर्सेस को मना कर रहे हो। बेसिकली देखिए, रशिया सस्ते में ताम प्रोवाइड कर रहा है, तेल प्रोवाइड कर रहा है दुनिया भर, तो चाइना इंडिया जैसी कंट्रीज खरीद रही। तो यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज क्या बोल रही हैं कि रशिया से मत खरीदो, हम तुम्हें देते हैं, लेकिन वो जो तेल देंगी वो महँगा होगा। तो इस कंटेक्स्ट में रशिया पूरी दुनिया को क्रिटिसाइज कर रहा है कि भाई तुम लोग हमारे ऊपर सैंक्शंस लगा के तेल महँगा कर रहे हो। चाइना रशिया जैसी कंट्रीज पुश बैक कर रही है, इंडिया भी यहाँ पे पुश बैक कर रहा है, थोड़ा बहुत रशिया के फेवर में आ रहा है। तो जी सेवन समिट में भी रशिया को गरियाया गया और जी ट्वेंटी समिट भी रशिया के डिसीजंस को लेके ओवरऑल बहुत डोमिनेंट रहा। फिर वही से ग्लोबल फूड इनसिक्योरिटी वाला मैटर, फर्टिलाइजर प्राइसेस वाला मैटर, रशिया का गलत तरीके से यूक्रेन में कब्जा करने वाला मैटर, ये सब चीजें हैं। अब इंडिया और इंडोनेशिया, ये दो प्लेयर्स दोनों ही मीट्स में ओवरऑल चीजों को स्टेबलाइज करते नजर आए। इंडिया इंडोनेशिया दोनों ही स्पेशल गेस्ट थे जी सेवन की मीटिंग में। तो दोनों ही कंट्रीज उस लॉट को बिलोंग करती हैं जो कि रशिया के ऊपर सैंक्शन भी नहीं लगा रही है, प्लस ये भी बोल रही है कि वॉर एक सही सॉल्यूशन नहीं है। तो जी ट्वेंटी मीटिंग में भी एक ऐसा बड़ा तबका था जो रशिया का क्रिटिसिज्म करता हुआ नजर आया, और एक ऐसा तबका था जो ओपन क्रिटिसिज्म रशिया का नहीं कर रहा था, एक बैलेंस स्थापित करने की कोशिश कर रहा था, जिससे कि जी ट्वेंटी मीटिंग में US, European Union, Japan, Canada, Australia ये एंटी रशिया फ्रंट बना के बैठे थे और बाकी कंट्रीज एंटी रशिया फ्रंट बना के नहीं बैठी थी। तो जी ट्वेंटी मीटिंग में भी कुछ आप कह लो बहुत काम का निकला नहीं यहाँ पे। रशिया का फॉरेन मिनिस्टर अलग चिल्ला रहे थे, ये कह रहे थे कि अगर वेस्टर्न कंट्रीज यूक्रेन के बैटल फील्ड में रशिया को हराना चाहती हैं तो हम कुछ नहीं कर सकते, ओवरऑल उनसे हमारी नहीं बन सकती। जो यूएस है और जो यूरोप है ये दुनिया को फोर्स कर रहे हैं कि रशिया के चीप एनर्जी एक्सपोर्ट्स को मत इस्तेमाल करो, बट इससे हो नहीं पाएगा। एक्चुअली में आइडियोलॉजी के नाम पे एक जंग है और इस आइडियोलॉजी के चलते जी सेवन और जी ट्वेंटी ये दोनों ही ग्रुपिंग्स आप कह लो यूजलेस होती जा रही है। इसीलिए इंडिया अल्टरनेटिव की तरह ब्रिक्स और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में अपने एग्रीमेंट को जिंदा रखे हुए। तो ये ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे न्यूज थी। अगली न्यूज पे चलते हैं। अब तो खैर हिंदू एडिटोरियल को हम लोग शुरुआत करें। देखिए अब तक अगर आप में से किसी ने लाइक और शेयर का बटन नहीं दबाया, दबा दीजिए दोस्तों। लाइक और शेयर से चैनल का एंगेजमेंट बढ़ता है and it becomes very useful for the channel for the promotion of the videos. चलिए पहली article, the shadow war between Israel and Iran. भाई एक समय ऐसा था जब इजराइल ईरान को न्यूक्लियर मिसाइल्स देने की बात कर रहा था। जी हाँ, आज की डेट में इजराइल ईरान का सबसे बड़ा दुश्मन है। तो यह बात मानना मुश्किल है कि एक समय ऐसा भी था जब तेल अवीव इजराइल एक्सपोर्ट कर सकता था न्यूक्लियर मिसाइल्स टू ईरान।
बात है जुलाई 1977 की। मोहम्मद रेजा पहलवी, जो कि ईरान के शाह थे, इन्होंने अपने लेफ्टिनेंट जनरल हसन तोहफनीन को, जो कि उनके deputy minister of war and armament थे, इसराइल भेजा। इसराइल में नई लिकुद की सरकार मेनाचेम बेजिन से बातचीत करने के लिए। उस समय पे जो ईरान की शाह पहलवी की सरकार थी वो प्रो यूएसए थी, प्रो यूके थी, प्रो वेस्टर्न कंट्रीज थी, ठीक है ना, बहुत मॉडर्निज्म की तरफ जाती थी, कंजर्वेटिव कम थी। तो उस साल अप्रैल में शाह, जो कि ईरान के लीडर थे, उन्होंने oil from arms contract sign किया था साइमन पोरस के साथ, जो कि डिफेंस मिनिस्टर थे इसराइल की लेबर गवर्नमेंट में। जी हाँ, 1977 में इसराइल में सरकार बदली थी। पहले लेबर गवर्नमेंट की सरकार थी, उसके डिफेंस मिनिस्टर सिमोन पेरेस के साथ एक डील साइन की थी शाह रेजा पहलवी ने, जो कि ईरान के राजा थे। फिर इसराइल में रिजाइम चेंज हुआ, लेकिन ईरान और इसराइल अब भी चाहते थे कि हाँ भाई थोड़ा एग्रीमेंट हो जाए। तो जो नई इसराइल के अंदर सरकार आई, लिकुद सरकार, वो भी यहाँ पे ईरान के साथ एंगेज कर रही थी, ठीक है। तो इस कंटेक्स्ट में इसराइल तैयार था, हर प्रकार की जो सरकार थी इसराइल के अंदर वो advanced surface to surface missiles बेचने को तैयार थी, किसको? ईरान को। लेकिन किसी को भी ये नहीं पता था कि ईरान के अंदर एक रिजीम चेंज होने वाला है, ठीक है ना। और ये जो रिजीम चेंज था ये पूरी तरीके से गल्फ और मिडिल ईस्ट की पॉलिटिक्स को बदल कर रख देगा, और ये हुआ। आप देखो बेजिन सरकार जो आई आपकी इसराइल के अंदर, उसके मेजर जनरल एजर विमीन, ये यहाँ पे मिले किससे? जनरल तोफिनिन, जो कि आपके शाह रेजा पहलवी के जनरल थे ईरान की सरकार के। यहाँ पे ईरान ने बोला कि ठीक है, थोड़ा बहुत पैसा, ये surface to surface nuclear missiles हम आपको देंगे। अगर इसराइल ने ईरान को ये ballistic surface to surface nuclear missiles दे दी होती तो आज ईरान इस हालत में होता कि वो सऊदी अरेबिया, यूएई, किसी भी कंट्री के डीप तक अटैक कर सकता था, वो भी न्यूक्लियर मिसाइल से। लेकिन आप देखो इस्लामिक रेवोल्यूशन आया ईरान के अंदर, और इस इस्लामिक रेवोल्यूशन के बाद जो इसराइल का रिजाइम चेंज है वो पूरे बदल गया। जो शाह रेजा पहलवी थे वो भाग गए यूएसए में, शाह की मोनार्ची चली गई, और अब ईरान बन गया एक थियोक्रेटिक रिपब्लिक, एक ऐसा रिपब्लिक जिसको रिलीजियस लीडर्स लीड कर रहे थे। इसने ईरान को बदल के रख दिया और पूरे रीजन को बदल के रख दिया। इस पर्टिकुलर आप कह लो रिजाइम चेंज के बाद ही जो यूएस एम्बेसी के लोग थे वो ट्रैप हो गए थे ईरान के अंदर। ईरान की जो आप ज्योग्राफी देखोगे ना, ईरान बहुत बड़ी कंट्री है, ईरान के पास बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज है, ईरान की जो लोकेशन है वो बहुत स्ट्रेटेजिक है। इसके चलते ईरान के अंदर जिस भी लॉट का, जिस भी आइडियोलॉजी की लीडरशिप होगी वो बहुत सिग्निफिकेंट होगी। आज की डेट में अगर आप पूरा मिडिल ईस्ट और गल्फ का इलाका देखो ना, तो वो आइडियोलॉजिकली बटा हुआ है। ईरान की सऊदी अरेबिया से नहीं बनती, ईरान की इजिप्ट से नहीं बनती, ईरान की यूएई से नहीं बनती, क्योंकि ईरान में शिया लीडरशिप है और बाकी कंट्रीज में सुन्नी लीडरशिप है। तो एक शिया थियोक्रेटिक रिपब्लिक बन चुका था ईरान के फॉर्म में, और अगल बगल जो भी सुन्नी गल्फ में मोनार्कीज थी, जैसे कि यूएई हो गई, सऊदी अरेबिया हो गई, इराक हो गई, इनको पसंद नहीं आया। गल्फ की पूरी पॉलिटिक्स यहाँ पे बदल गई, आइडियोलॉजी के बेसिस पे पूरा का पूरा रीजन बट के रह गया।
ठीक है, अब तीन मेजर प्लेयर्स, एक तो हो गया यहाँ पे इसराइल, ठीक है, एक हो गया यहाँ पे यूएसए और एक हो गया यहाँ पे आपका ईरान। एक और प्लेयर है यहाँ पे, यूएसए को चलो अलग हटा दो, ईरान, आपका इजराइल और एक है अरब रिपब्लिक, अरब रिपब्लिक्स। तो ये जो अरब वर्ल्ड है, अरब रिपब्लिक्स को आप अरब वर्ल्ड कह सकते हो, जिसमें कि आपका यूएई आ गया, आपका सऊदी अरेबिया आ गया, एक अरब वर्ल्ड, एक हो गया इजराइल, एक हो गया ईरान। अब इन तीनों की जुगलबंदी सेट नहीं बैठ पाई, यूएसए बाहर से अपनी अलग तिगड़म भिड़ा रहा था। अब देखिए इजराइल की ईरान से बिल्कुल ही एंटी हो गई। अब सीधे सीधे अगर आप देखोगे, एक समय था जब इजराइल न्यूक्लियर मिसाइल्स दे रहा था तेहरान को, ईरान को, तेहरान ईरान की राजधानी, कंफ्यूज मत होइएगा। और अब दोनों एक दूसरे को फूटे आंख नहीं सुहा रहे। अब तो भैया जो इजराइल के पूर्व प्रधानमंत्री थे नफ्ताली बेनेट, उन्होंने ओपनली डिक्लेयर कर दिया ऑक्टोपस डॉक्ट्रिन। ऑक्टोपस डॉक्ट्रिन क्या है कि जो ऑक्टोपस के हेड में मारेंगे, मतलब ईरान को सीधे अटैक करेंगे ताकि कभी आगे आने वाले समय में ईरान इजराइल को टक्कर ना दे पाए। ईरान ने ड्रोन अटैक से इजरायली टारगेट्स को टारगेट किया। सीरिया के अंदर इजराइल ने जाने कितने स्ट्राइक्स कराई हैं ईरानियन टारगेट्स के ऊपर। दोनों लिटरली लड़ रहे हैं, सीधे सीधे नहीं लड़ रहे हैं, बट सीरिया के अंदर इनडायरेक्टली लड़ रहे हैं। तो अब बिल्कुल बदल चुके हैं चीजें। इस्लामिक रेवोल्यूशन के बाद इस पूरे रीजन की पॉलिटिक्स बदल गई। ईरान अपना अलग रास्ता जा रहा है, अरब रिपब्लिक्स अपना अलग रास्ते जा रहे हैं, इसराइल अलग रास्ते जा रहा है, तीनों की कोई जुगलबंदी नहीं बैठ पा रही, यूएस अपना अलग दिमाग लगा रहा है। लेकिन अब कुछ चीजें चेंजेस हुई हैं रिसेंटली। पिछले एक दो सालों में आपने देखा है, अब्राहम अकॉर्ड सॉल्व करने के बाद, साइन करने के बाद इसराइल और ये जो अरब रिपब्लिक्स है इनके बीच में दोस्ती हो गई। अरब रिपब्लिक्स में यूएई, सऊदी अरेबिया जैसी कंट्रीज आती हैं। तो अब आपको एक ऐसा फ्रंट बनता नजर आ रहा है जिसमें एक तरफ इसराइल है, एक तरफ अरब रिपब्लिक्स है और दूसरी तरफ ईरान है। और ईरान की तरफ यूएसए नहीं है, यूएसए इसराइल और अरब रिपब्लिक्स की तरफ है। तो ईरान के ऊपर तगड़ा प्रेशर है, लेकिन ईरान भी झुकने वाला नहीं है यहाँ। इस बीच में एक एक्टिविटी हुई थी जिसको आप बोलते हो JCPOA, joint comprehensive programme of action, जो कि ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन ने साइन किया था। ईरान की न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज ना बढ़े, ईरान की न्यूक्लियर पावर के ऊपर कंट्रोल लगाया जाए और इसके बदले में ईरान के ऊपर से सैंक्शन हटाए गए। ईरान तैयार हो गया था, लेकिन इसराइल को यह डील भी पसंद नहीं आई थी। इसराइल नहीं चाहता था कि ईरान उठे। इसराइल चाहता है कि ईरान मिलिट्रीली भी कमजोर रहे, पॉलिटिकली भी कमजोर रहे और इकोनॉमिकली भी कमजोर रहे। ईरान इतना बड़ा, आप कह लो, ऑयल का प्रोड्यूसर है, इतने सारे नेचुरल रिसोर्सेज, इतनी बड़ी उसकी ज्योग्राफी है कि एक बहुत बड़ी सुपर पावर बन सकता है ईरान, लेकिन उसको सैंक्शंस के दम पे दबा के रखा गया है। ओबामा ने इसराइल की बात ना मानते हुए जेसीपीओए साइन किया ईरान के साथ, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल की बात को माना, जेसीपीओए को वापस खींच लिया। डोनाल्ड ट्रंप का टारगेट ये था।
कि ये जो जेसीपीओए है इसको हटा देंगे तो ईरान मजबूर हो जाएगा और हमसे बातचीत करने लगेगा। लेकिन ईरान ने बिल्कुल मजबूरी यहाँ पे दिखाई नहीं। ईरान ने अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को और जल्दी दी, न्यूक्लियर फ्यूल को और इनरिच किया उसने यहाँ पे। ओवरऑल मैक्सिमम प्रेशर जो अप्रोच थी डोनाल्ड ट्रंप की ईरान के अगेंस्ट, वो यहाँ पे पूरी तरीके से फेल हो गई। ईरान ने जो अरब रिपब्लिक्स थे उनके टारगेट्स के ऊपर अटैक करना शुरू किया। यमन में एंटी सऊदी लॉर्ड को सपोर्ट दिया, लेबनान में हिजबुल्लाह को सपोर्ट दिया, सीरिया में एंटी इजराइल ग्रुप को सपोर्ट दिया। मतलब ईरान लिटरली एक पूरे फोर्स के साथ वापस पलट के दौड़ा और धीरे धीरे करके जो ईरान की स्टैचर है ना, ग्लोबल स्टैचर, वो बढ़ रहा है। Maximum resistance policy Donald Trump की फेल हो चुकी है, ठीक है ना। डोनाल्ड ट्रंप क्या चाहते थे? अभी देखिए जो बाइडेन की सरकार है ना, बाइडेन की सरकार जेसीपीओए साइन नहीं कर पा रही। पता है क्यों नहीं साइन कर पा रही? क्योंकि बाइडेन भी डोनाल्ड ट्रंप के लाइन पे चल रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने जेसीपीओए को कैंसिल क्यों किया? डोनाल्ड ट्रंप का यह कहना था कि ईरान के ऊपर केवल न्यूक्लियर इनरिचमेंट का रिस्ट्रिक्शन नहीं होगा, ईरान को कुछ और शर्तें माननी पड़ेंगी, जैसे इजराइल हिजबुल्लाह और बाकी जो शिया इस्लामिस्ट ग्रुप है उनको सपोर्ट नहीं करेगा, दूसरी तरीके से पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं होगा। मतलब डोनाल्ड ट्रंप और यूएसए ईरान को पूरी तरीके से दबाना चाहते थे, अपना पपेट बनाना चाहते थे, बट कोई भी सोवरेन कंट्री किसी का पपेट नहीं बनेगी और यही बाइडन कर रहे हैं। बाइडन इस समय पे किसी भी प्रकार की डील को क्यों नहीं साइन कर पा रहे हैं ईरान के साथ, उसका एक रीजन है। सिर्फ डील अगर न्यूक्लियर आप कह लो इनरिचमेंट से रिलेटेड हो वो नहीं है। डील यहाँ पे यह है कि ईरान इंटरनेशनल जियोपॉलिटिक्स में अनड्यू इंटरफेरेंस नहीं करेगा, इसराइल के इंटरनल रिश्तों में इंटरफेयर नहीं करेगा, बाकी जगहों की पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं होगा। ईरान ने मना कर दिया। ईरान ने बोला न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के रिस्पेक्ट में डील साइन करनी हो तो करो, वरना मत करो। प्लस ईरान ने बोला हमारे ऊपर से पूरे सैंक्शन हटाओ। अब इसराइल ये नहीं चाहता कि जेसीपीओए फिर से साइन हो, क्योंकि भले ही ईरान का न्यूक्लियर फ्यूल इनरिचमेंट ना आए, न्यूक्लियर बम ना आए, लेकिन अगर सैंक्शंस हट गए तो ईरान बहुत तेजी से इकोनॉमिकली ग्रो करेगा और ये बात कभी भी पसंद नहीं आएगी इसराइल को। तो ओवरऑल ये जो दुनिया है ना, ये बड़े ही आप कह लो ट्रिकी सिनारियो की तरफ जा रही है। इसराइल का ये जो हार्ड स्टांस है ना, ये बहुत ट्रिकी सिनारियो की तरफ जा रहा है। अब देखिए बात ये है, यूएस इस समय पे यूरोप में बिजी है, जो रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है इसमें बिजी है। इसराइल चाहता है कि ध्यान ईरान के ऊपर है, ठीक है ना, क्योंकि इसराइल ईरान को अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझता है। तो इसराइल हर तरीके से यूएस के ऊपर प्रेशर डाल के चाहता है कि यूएस का फुल फ्लेज्ड प्रेशर पड़ता रहे किसके ऊपर, ईरान के ऊपर, ईरान की इकोनॉमी कभी सैंक्शन से बाहर ना निकल पाए। लेकिन ईरान धीरे धीरे करके ग्रो कर रहा है, उनकी इकोनॉमी भी धीरे धीरे करके ग्रो कर रही है। ओवरऑल सैंक्शंस के वो आदी हो चुके हैं, अब उनको घंटा फर्क नहीं पड़ता कि भाई तुम सैंक्शंस हटा रहे हो नहीं हटा रहे हो। बिल्कुल ही कंजर्वेटिव हार्ड लाइन तबके के लीडर आ चुके हैं वहां पे, अपने न्यूक्लियर फ्यूल को वो एनरिच कर सकते हैं, कर रहे हैं। और कल की डेट में जेसीपीओ साइन भी हो जाता है ना, तो भी वो चुपचाप तरीके से अपने न्यूक्लियर फ्यूल को एनरिच करते रहेंगे। तो कुल मिला के इस समय पर जिस प्रकार से डील चल रही है, जिस प्रकार से बातचीत हो रही है, कुछ भी फाइनल क्रक्स यहां निकल के नहीं आ रहा। एक और चीज है, Islamic Revolutionary Guard Corps. Iran ने यहाँ पे शर्त यूएसए के सामने ये रखी कि यूएसए ने जो इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया है, ये हटाओ। आपको याद होगा जनवरी 2020 के समय कासिम बिन सुलेमानी, वो आईआरजीसी के हेड थे, इनको डोनाल्ड ट्रंप ने एग्जीक्यूट करवा दिया था इराक के अंदर। ये जो आईआरजीसी है ये बाकी कंट्रीज में भी ऑपरेट करता है, इराक में, सीरिया में। तो Iran no doubt geopolitical events में बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है। आईआरजीसी इन सब चीजों में इन्वॉल्व है। ये ईरान की एलीट प्रीमियर गार्डिंग एजेंसी है। ईरान की शर्त है यूएस के सामने कि आईआरजीसी के ऊपर से जो टेररिस्ट डेजिग्नेशन है, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डेजिग्नेशन को हटा दो। बाइडन मान नहीं रहे, बाइडन के भी हाथ बन गए। डोनाल्ड ट्रंप ने कंजर्वेटिव पॉलिटिक्स में इस हद तक चीजों को बिगाड़ दिया है कि अगर बाइडन डोनाल्ड ट्रंप द्वारा फिक्स किए गए पैरामीटर से पीछे हटेंगे ना, तो वो डोमेस्टिकली यूएस के अंदर बहुत ज्यादा अनपॉपुलर हो जाएँगे। इसीलिए ईरान से इस समय पे यूएस नेगोशिएशंस में वो सब चीजें मांग रहा है जो कि ईरान कभी देगा ही नहीं। इसीलिए joint comprehensive programme of action nuclear deal sign हो जाए, इस बात के चांसेस बहुत ज्यादा कम है। और इसके चलते आगे आने वाले समय में जियोपॉलिटिक्स रिस्क हर जगह हो सकते हैं। केवल यूरोप के अंदर ही वॉर के चांसेस नहीं है, मिडिल ईस्ट के अंदर वॉर के चांसेस हैं। एक तरफ ईरान और दूसरी तरफ इजराइल, सऊदी अरेबिया, यूएई मिलकर जंग करें, इसके चांसेस। हालाँकि अगर कल की डेट में इसराइल और ईरान के बीच में जंग छिड़ती है तो यूएई और सऊदी अरेबिया एक्टिवली इसराइल के सपोर्ट में आएँगे, इस बात के चांसेस बहुत कम है। बट इसराइल पूरी कोशिश करेगा कि ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन्स ना आए। इसराइल तो ओपनली बोल चुका है कि इससे पहले ईरान न्यूक्लियर वेपन्स बनाएगा, हम उससे पहले उसके ऊपर स्ट्राइक कर देंगे। तो हालात यहाँ पे अच्छे हैं नहीं, यहाँ पे ओवरऑल चीजें काफी डीस्टेबिलिटी की तरफ जा रही है। स्टेबलाइजिंग चीज यहाँ पे दिख नहीं रही, सब कुछ डीस्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। हम बस ये उम्मीद कर सकते हैं कि आगे आने वाले समय में कुछ भी अनवांटेड ना हो। फिर भाई a plan that is much more than just in planting trees. देखिए इस आर्टिकल में कुछ बहुत कंक्रीट नहीं है, थोड़ा एनवायरनमेंट के रिस्पेक्ट में हल्की फुल्की जानकारी दे रखी है। जैसे ऑथर कह रहा है कि पिछले महीने सौ वुमन मनरेगा की स्कीम के अंदर पिट्स को खोदते हुए, ट्रीज को प्लांट करते हुए नजर आ रही थी, नंगल खुर्द विलेज मनसा डिस्ट्रिक्ट पंजाब में। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो कि 5 जून को मनाया जाना था उसके लिए उनके साथ साथ पांच पचास लोग लोकल क्लब की भी उनकी मदद कर रहे थे। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इन्वॉल्व था, एक प्रकार का कम्युनिटी एफर्ट था ये। तो अब क्या है, वन महोत्सव मनाया जाना है जो कि फॉरेस्ट को सेलिब्रेट करता है। वन महोत्सव डे की बात की जाए तो जुलाई 1947 से इसको मनाया जा रहा है। Punjab botanist M S Randhawa ने इसको ऑर्गेनाइज किया था। 1950 में कन्हैया लाल मानिक लाल मुंशी जो कि environmentalist union ministry of agriculture food थे, उन्होंने इस पर्टिकुलर वन महोत्सव के नेशनल रीच को बढ़ाया। आज की डेट में फॉरेस्ट को ज्यादा सेलिब्रेट करने की जरूरत है।
हमें ज्यादा फॉरेस्ट बनाने की जरूरत है, उनको रीस्टोर करने की जरूरत है। Union for conservation of nature, international union for conservation of nature IUCN के हिसाब से deforestation of forest degradation 12% green house gas emissions के लिए रिस्पॉन्सिबल। अब ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, आईयूसीएन के हिसाब से deforestation and forest degradation contribute to 12% of green house gas emissions, ये नोट कर लीजिए। प्राइमरी फॉरेस्ट इन इंडिया जो भी इलाका ऑक्यूपाई करते थे ये 3.6% से कम हो चुका है। तो बेसिकली भारत सरकार और दुनिया भर की सरकारें क्या कर रही हैं, एफॉरेस्टेशन और रिफॉरेस्टेशन नॉन ट्रीड लैंड्स के ऊपर, जहां पे ट्री प्रेजेंट नहीं थे। देखिए जहां पे ट्री प्रेजेंट थे वहां पे काटा गया नई जगहें बनाने के लिए, माइनिंग वगैरह करने के लिए। तो जहां पे ट्रीज नहीं है वहां पे नए ट्रीज लगा के कंपनसेशन करने की कोशिश की जा रही है इंडिया के अंदर। ये जो स्ट्रेटजीज हैं धीरे धीरे इवॉल्व हो रही हैं और ओवरऑल आज की डेट में जो कंसेप्ट हमारे सामने आ रहा है वो है फॉरेस्ट लैंडस्केप रिस्टोरेशन। इसके थ्रू हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, इकोलॉजिकल फंक्शनैलिटी को रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं, ह्यूमन वेलफेयर को इंप्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं, डिग्रेडेड फॉरेस्ट लैंडस्केप को फिर से रिवाइटलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर देखा जाए तो एक स्टडी ऐसा बताती है कि 2 billion hectares of degraded land in the world और इंडिया के अंदर स्पेसिफिकली 140 मिलियन हेक्टेयर, 14 करोड़ हेक्टेयर लैंड पोटेंशियली रिस्टोर हो सकता है फॉरेस्ट लैंड में। इसके लिए हमें करना क्या है कि डाइवर्स स्पेशीज के ट्रीज लगाने हैं, नेचुरल फॉरेस्ट को पैदा करना है। देखिए जब भी एक नेचुरल फॉरेस्ट बनता है ना तो उसमें एक स्पेशी नहीं होती ट्री की, अलग-अलग स्पेशीज होती है, इसीलिए वो नेचुरल होता है। समझ गए? तो अगर हमें नेचुरल तरीके से अपने फॉरेस्ट को फिर से पैदा करना है तो हमें उसको नेचुरल तरीके से रिजनरेट करना पड़ेगा। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, तो अलग-अलग डाइवर्स स्पेशीज को प्लांट करना पड़ेगा ताकि वो लोकल कम्युनिटीज को और हेल्दी कर सके, उनकी लाइवलीहुड्स को इंप्रूव कर सके वगैरह वगैरह। इसका एक एग्जाम्पल पंजाब के अंदर देखने को मिलता है। पंजाब में जो कम्युनिटी है ना वो लोकली नेटिव स्पेशीज को लगा रही है, जैसे झंड जिसको आप प्रोसोपिसिस केनायरा कहते हैं, देसी किक्कर जिसको एसेशिया निलोटिका कहते हैं, फरवन, ये लोकल एनवायरमेंट को झेलने के लिए एक्लिमेटाइज्ड है, रेजिलिएंट वेराइटी है, इनका सर्वाइवल रेट 90% है। तो रिस्टोरेशन एक्टिविटीज के लिए, फॉरेस्ट रिस्टोरेशन के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो इसी प्रकार से लोकल जियोलॉजी को समझते हुए, उसको पॉइंट आउट करते हुए हम लोग सस्टेनेबल तरीके से अगर अपने फॉरेस्ट को रिस्टोर करेंगे तो that is the best way to move forward. और इकोसिस्टम्स को रेगुलेट करने के लिए फॉरेस्ट इंपॉर्टेंट है, कार्बन साइकिल को इन्फ्लुएंस करना, क्लाइमेट चेंज के इंपैक्ट्स को इन्फ्लुएंस करना, इन सब रिस्पेक्ट में अगर आप देखो तो हमारे फॉरेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। एनुअली जो देश के फॉरेस्ट हैं या दुनिया भर के जो फॉरेस्ट हैं वो 2.6 बिलियन टन्स, मतलब पूरी दुनिया में जो फॉरेस्ट है वो 2.6 बिलियन टन्स कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब कर जाता है। ओके, आप समझ सकते हो 33% कार्बन डाइऑक्साइड जो कि फॉसिल फ्यूल्स को जलने की वजह से एमिट होती है, उसको कौन खींच जाता है? हमारे फॉरेस्ट खींच जाते हैं।
प्लस एनवायरमेंटल बेनिफिट्स के साथ यहाँ पे एक ह्यूमन डायमेंशन भी, जितने ज्यादा फॉरेस्ट उतने ही मिलियंस लाइव्स को लाइवलीहुड मिलता है। जो कि कुछ लोग तो ऐसे हैं जो कि फॉरेस्ट इकोलॉजी के साथ जुड़े हुए हैं, तो वो फॉरेस्ट में रहना पसंद करते हैं, फॉरेस्ट से सस्टेनेबल तरीके से माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस को पैदा करके अपना जीवन यापन करते हैं। मतलब जब फॉरेस्ट बनेंगे ना तो मिलियंस ऑफ लोगों को एम्प्लॉयमेंट और उनके रहने का सहारा देंगे। ठीक है, कुछ एकेडमिक्स है वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट्स का, इनका क्या बोलना है कि जो फॉरेस्ट इकोसिस्टम है वो आसपास के इलाके की सॉइल फर्टिलिटी को बढ़ाते हैं, वाटर अवेलेबिलिटी को बढ़ाते हैं, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी बढ़ाते हैं, पूरी की पूरी रूरल इकोनॉमी को ट्रांसफॉर्म कर देते हैं, फ्लडिंग को कंट्रोल में लेके आते हैं, फूड इनसिक्योरिटी को कम करते हैं, वुमेन को एम्पावर करते हैं, रूरल टू अर्बन माइग्रेशन को रोकते हैं, वगैरह वगैरह। बहुत से बेनिफिट्स यहाँ पे फॉरेस्ट रिस्टोरेशन के बता रखे। अभी प्रोग्राम कौन-कौन से चल रहे हैं इसके रिस्पेक्ट में, तो भैया 2021 से 2030 है UN decade on ecosystem restoration, जिससे फॉरेस्ट का जो डिग्रेडेड टेरिटोरियल इकोसिस्टम है इसको रिस्टोर किया जा रहा है। फिर 2011 में लॉन्च किया गया बॉन चैलेंज, जिसका ग्लोबल गोल था restoring 150 million hectares of degraded and deforest landscape by 2030 और दो हज़ार, दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस तक बॉन चैलेंज के हिसाब से 150 मिलियन हेक्टेयर्स फॉरेस्ट को, डिग्रेडेड फॉरेस्ट को रिस्टोर करना था और 2030 तक 350 मिलियन हेक्टेयर्स डिग्रेडेड फॉरेस्ट को रिस्टोर करना था। इंडिया ने भी बॉन चैलेंज को 2015 में ज्वाइन किया और प्लेज किया कि इंडिया के अंदर 26 मिलियन हेक्टेयर्स ऑफ डिग्रेडेड और डिफॉरेस्ट लैंड को रिस्टोर करेंगे 2030 तक। इसके साथ साथ इंडिया के अंदर 2.5 बिलियन से 3 billion tons of carbon dioxide का एक सिंक बनाया जाएगा through forest and tree cover by 2030। ये इंडिया के टारगेट्स हैं बॉन कन्वेंशन को प्लेज करते हुए। और इंडिया अपने बॉन चैलेंज के प्लेज को बहुत सीरियसली ले रहा है। इंडिया के अंदर कंपनसेटरी अफॉरेस्टेशन का प्लान बनाया गया, नेशनल अफॉरेस्टेशन प्रोग्राम बनाया गया, national mission for green India बनाया गया जिसको ग्रीन इंडिया मिशन कहते हैं, Nagar one scheme, forest fire prevention and management scheme, ये सारी स्कीम्स इंडिया के अंदर चालू की गई हैं फॉरेस्ट के मतलब एफॉरेस्टेशन को लाने के लिए, डिग्रेडेड लैंड्स को फिर से रिस्टोर करने के लिए। ग्रीन स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के थ्रू यूथ को ओवरऑल यहाँ पे अवेयर किया जा रहा है कि हाँ भाई एनवायरमेंट फॉरेस्ट आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट बहुत सारी राज्य जैसे कि तेलंगाना ने एक large scale tree planting programme चालू किया है जिसका नाम है तेलंगानाकू हरितहरम। तो बेसिकली इन सब प्लानों के थ्रू केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार दोनों ही डिग्रेडेड फॉरेस्ट लैंड को रिवाइव करने की कोशिश कर रही है, डिफॉरेस्टेशन को एड्रेस करने की कोशिश कर रही है। ठीक है भाई, ये सब बताया गया यहाँ पे। फिर आगे बीटिंग द हीट, देखिए यहाँ पे हम कुछ नहीं बताऊँगा मैं आपको। यहाँ पे centre for science and environment का एक डाटा दिया गया। ये डाटा क्या बोलता है? ये डाटा ये बोलता है कि 1951 से लेके 1980, 1951 से लेके 1980 जो मानसून के महीनों के एवरेज टेम्परेचर हैं वो समर के महीनों के एवरेज टेम्परेचर से 0.3% ज्यादा है। अब आप बोलोगे समर में क्या आता है, तो समर में आता है भाई आपका मार्च, अप्रैल, मई, ठीक है? और मानसून में क्या आता है? जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ठीक है? अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर आता है आपका पोस्ट मानसून में, जनवरी, फरवरी आता है आपका विंटर में, ठीक है? मैंने सारे आपको बता दिए। अभी जो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर ये मानसून महीना है, इस मानसून महीने का एवरेज टेम्परेचर पॉइंट तीन डिग्री सेंटीग्रेड है समर के महीनों के एवरेज टेम्परेचर से मार्च, अप्रैल, मई से कौन से टाइम ड्यूरेशन के लिए? उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ अस्सी। वहीं 2012 से लेके अगर आप 2021 के टाइम पीरियड को देख रहे हो तो इस कंटेक्स्ट में मानसून के महीनों का एवरेज टेम्परेचर समर से पॉइंट चार डिग्री सेंटीग्रेड ज्यादा। ये ग्लोबल वार्मिंग के इफेक्ट्स दिखाता है। फिर इस बार की बात देखी जाए तो भाई देखो विंटर के जो महीने हैं जनवरी फरवरी और पोस्ट मानसून के जो महीने अक्टूबर से दिसंबर, इनका जो टेम्परेचर के बढ़ने का रेट है वो समर टेम्परेचर के बढ़ने के रेट से बहुत ज्यादा है। प्लस इस बार जो हीट वेव आई थी उससे यह पता चला कि नॉर्मल कर नॉर्थ वेस्टर्न स्टेट्स में मार्च में जो मैक्सिमम एवरेज टेम्परेचर होता है वो तीस पॉइंट सात डिग्री है। ये नंबर ऑल इंडिया के लिए तैंतीस दशमलव एक डिग्री सेंटीग्रेड हो चुका है। सेंट्रल इंडिया में जो टेम्परेचर्स थे वो मैक्सिमम के दो से सात डिग्री ज्यादा थे और पेनिनसुलर इंडिया साउथ में चार से दस डिग्री ज्यादा थे। प्लस हीट वेव्स की वजह से कितने लोग मरे। 2015 से लेकर 2020 के बीच में नॉर्थ वेस्ट इंडिया में दो हज़ार एक सौ सैंतीस लोग मरे हीट वेव से और साउथ इंडिया में दो हज़ार चार सौ चवालीस लोग मरे और साउथ इंडिया की आधी मौतें आंध्र प्रदेश में हुई। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं बता रही हैं कि जो टेम्परेचर एनॉमलीज हैं वो आगे आने वाले समय में हमें बड़े स्केल पे परेशान करने वाली है। तो क्या हमारे देश की अथॉरिटीज इसके लिए कुछ कर नहीं रही हैं? बिल्कुल कर रही हैं। जैसे कि गुजरात की बात की जाए तो गुजरात में हीट एक्शन प्लान बनाया गया, ठीक है। ये heat action plan overall local level पे इंटरवेंशंस करके गर्मी की वजह से लोगों की मौतें ना हो इसको कम करने की कोशिश करते हैं। अर्बन हीट आइलैंड इफेक्ट को भी रिस्पॉन्सिबल बताया जा रहा है। जैसा कि अर्बनाइज्ड इलाकों में ज्यादा सड़कें हैं, ज्यादा बिल्डिंगें हैं, कंक्रीट ज्यादा है, ये कंक्रीट हीट को खींचता है, एब्जॉर्ब करता है, तो जो लोकल टेम्परेचर है वो अर्बन हीट आइलैंड इफेक्ट की वजह से बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, तो ये भी टेम्परेचर बढ़ाने के लिए रिस्पॉन्सिबल। केंद्र की सरकार की national disaster management authority 28 heat prone states में से 23 के अंदर काम कर रहा है ओवरऑल चीजों को ग्राउंड लेवल पे साफ करने के लिए, अच्छा करने के लिए। तो इस प्रकार की इंफ्रास्ट्रक्चर, ग्रीन बिल्डिंग्स बनाना जो कि नेचुरली हीट को टैकल कर सके, ओवरऑल कूलिंग लेके आ सके, ये सब चीजें यहाँ पे बताई जा रही हैं। फिर fair play on bridging the gender pay gap in sports. भाई न्यूजीलैंड के क्रिकेट ने एक रेवोल्यूशनरी डिसीजन लिया है। जो मेल प्लेयर्स को यहाँ पे सैलरी वगैरह दी जाती है, मैच फीस दी जाती है, वही फीमेल प्लेयर्स को मैच फीस दी जाएगी। तो अब न्यूजीलैंड के मेन और वुमेन दोनों ही प्लेयर्स को सेम मैच फीस मिलेगी, चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पे खेल रहे हो चाहे वो डोमेस्टिक लेवल पे खेल रहे हो। ये जो स्टेप लिया गया है न्यूजीलैंड में, इससे लगभग चार महीने पहले यूनाइटेड स्टेट्स की जो वुमेन नेशनल फुटबॉलर्स टीम थी उन्होंने भी एक छह साल लंबे बैटल जीता और ओवरऑल अपने फेडरेशन से मेन के बराबर जो रिम्यूनरेशन था वो प्राप्त किया।
तो यूएस की women national footballers team men के बराबर कंपनसेशन लेगी और न्यूजीलैंड के अंदर मेंस और वुमेन्स क्रिकेट टीम बराबर कंपनसेशन लेगी। तो अपने आप में एक बड़ी बात है और यंग वुमेन गर्ल्स बहुत प्रोएक्टिवली आगे आके स्पोर्ट्स को एज अ कैरियर चुन सकें, इस चीज के लिए एक बड़ा पुश मिलेगा अब वुमेन को। और अपने आप में एक बड़ी बात है इस चीज के लिए अगर आप देखो तो टेनिस में भी एक मूवमेंट चला है 1973 में बिली जीन किंग की लीडरशिप के अंदर यूएस ओपन को भी ओवरऑल मेन और वुमेन दोनों को बराबर अमाउंट ऑफ फीस देने की बात की गई। तो 34 साल लगे यूएस ओपन के बाद तीन दूसरे ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट्स को बराबर इनाम देने की। विंबलडन ने भी 2007 में लेटेस्ट जो भी मेन को इनाम दिया जाता है और वुमेन को इनाम दिया जाता है उसको बराबर किया गया। और इस कंटेक्स्ट में फुटबॉल, बास्केटबॉल, गोल्फ, ये कुछ ऐसे आप कह लो स्पोर्ट्स हैं जहाँ पे अभी वुमेन को मेन के बराबर पैसा दिया जाए, इस चीज के लिए जो स्ट्रगल है वो यहाँ पे जारी है। अब इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखो तो जो भी यहाँ पे फीस देने वाले लोग हैं उनका क्या कहना है, बहुत से चीजें हैं, मतलब उनका ये कहना है कि देखिए जो मेंस स्पोर्ट है वो ज्यादा अट्रैक्टिव होता है, उसके अंदर ज्यादा एडवर्टीजर्स आते हैं, इसलिए हम ज्यादा पैसा अफोर्ड कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अब बीसीसीआई आईपीएल कंडक्ट करता है, मान लो कल की डेट में कोई आईपीएल वुमेन्स के रिस्पेक्ट में कंडक्ट होने लगता है तो उसमें क्या होगा, ये जो ऑर्गेनाइजर्स हैं वो क्या बोलेंगे कि जो मेन वाला आईपीएल उसको ज्यादा लोग देखने आते हैं, जो फीमेल वाला आईपीएल उसको उतने कम लोग देखने आते हैं, इसलिए हम मेन को ज्यादा फीस देते हैं। लेकिन ओवरऑल फिर भी देखा जाए तो एक रिग्रेसिव थॉट प्रोसेस होगा ये, वुमेन आगे आ सके, पार्टिसिपेशन उनका बढ़ सके, नो डाउट वो सोशली डिसएडवांटेज नहीं है तो उनको आगे बढ़ाने के लिए अगर उनका कंपनसेशन बराबर किया जाए तो बेटर रहेगा। देखिए एडवर्ट मेनली जो स्पोर्ट्समैन कमाता है ना वो कमाता है अपने ब्रांड इंडोर्समेंट से, एडवर्टीजमेंट जो उनको मिलते हैं। तो अभी एडवर्टीजमेंट वालों को तो फोर्स नहीं किया जा सकता है कि तुम वुमेन को बराबर क्वांटिटी में चुनो, लेकिन एटलीस्ट ये जो ऑर्गेनाइजर्स होते हैं वो कम से कम तनख्वाह तो बराबर दे सकते हैं मेन वुमेन को। इस कंटेक्स्ट में देखा जाए तो इंडिया में बैडमिंटन के फील्ड में साइना नेहवाल और पीवी सिंधु ने बहुत नाम रोशन किया है। तो जितना ज्यादा यहाँ पे जो रीइंबर्समेंट है, जो रिम्यूनरेशन उसको बराबर किया जाएगा, उतना ही जो हमारी फीमेल प्लेयर्स हैं उनको आगे आने का एक मौका मिलेगा, एक पुश मिलेगा, एक इंसेंटिव मिलेगा। तो ये था आज का डिस्कशन दोस्तों, I hope आपको अच्छा लगा हो। सॉरी थोड़ा गलती हो, थोड़ा देरी हो गई और you know बिल्कुल सैटरडे था, पूरा हफ्ता काफी बिजी जाता है तो सोता रहेगा, तो जो डिस्कशन है, जो लेक्चर है वो काफी लेट हो गया, बट ओवरऑल मैंने होलिस्टिक तरीके से चीजें आपको समझाई हैं। I hope आपको पसंद आई हो। वीडियो को लाइक और शेयर करके जाइएगा। Have a great day.